फिल्मी दुनिया में काम करने वाला हर व्यक्ति कभी ना कभी फिल्मकार बनने का ख्वाब तो देखता ही है, मगर फिल्म बनाने का रास्ता इतना आसान नहीं होता है। ज़्यादातर कॉमेडियन या हास्य कलाकारों ने भी निर्माण और निर्देशन के क्षेत्र में हाथ आजमाने की कोशिश किया है। Deven Verma, Asrani, Jagdeep, Johnny Walker, Mahmood, junior Mahmood जैसे नामचीन कॉमेडियन और कलाकार निर्माण निर्देशन में अपनी किस्मत आजमा चुके हैं। इन्हीं में एक नाम मोहन चोटी जी का था। मोहन चोटी के वास्तविक नाम के बारे में मतभेद है। ज़्यादातर उन्हें महाराष्ट्र के अमरावती निवासी मोहन देशमुख तो कुछ उन्हें राजस्थान का मोहन रक्षाकर मानते हैं। बचपन से ही फिल्म में छोटी छोटी भूमिका निभाने वाले मोहन को फिल्म हम पंछी एक डाल के में चोटी के साथ देखकर मोहन चोटी नाम मिला। लगभग 300 फिल्मों में सभी बड़े सितारों के साथ काम कर चुके मोहन चोटी जी ने भी फिल्मकार बनने का सपना देखे थे। बड़े अभिनेताओं से संबंधों के चलते हास्य कलाकारों की फिल्म में कई सितारे गेस्ट अपीयरेंस या मेहमान भूमिका में नजर आते रहे। मोहन चोटी जी की पहली फिल्म धोती लोटा और चौपट्टी में भी प्रेमनाथ, Dharmendra, संजीव कुमार, रंजीत के साथ बहुत सारे नामचीन हास्य कलाकार नजर आए थे, मगर फिल्म असफल रही। मोहन चोटी ने दोबारा हिम्मत करके हंटर वाली 77 फिल्म बनाई, जो संगीतकार अनु मलिक की पहली फिल्म थी। ये फिल्म भी सुपर फ्लॉप रही। आर्थिक नुकसान के बाद उन्होंने इलेक्ट्रिक दुकान और होटल किस्सा रोटी का ढाबा चोटी का जैसे उद्योग में किस्मत आजमाई। साल उन्नीस सौ तिरासी में वो और एक नए फिल्म Chabi Chor Ke Hath बनाना प्रारंभ किया। फिल्म में mithun चक्रवर्ती, amjad khan, विद्या सिन्हा, नीता मेहता, कादर खान प्रमुख भूमिका में दिखने वाले थे। फिल्म को सुरूर सुभाष लिख रहे थे। गीतकार गुलशन बावरा और संगीतकार आर डी बर्मन ने कुछ गीत कंपोज किए थे। कैमरा अरविंद लाड और डांस संयोजन का जिम्मा बाबा हरमन ने उठाया था। फिल्म के विज्ञापन या प्रमोशन में फिल्म 12 रील पूरी और 5 गाने फिल्माए जाने का दावा किया गया था। उन दिनों फिल्मों में अपराध जगत या अंडरवर्ल्ड का पूंजी लगाए जाने के खबरें आते थे। इस विज्ञापन में जिसे मोहन चोटी जी धन्यवाद कह रहे हैं, वो महेश ढोलाकिया भी कथित रूप से अपराध जगत और अंडरवर्ल्ड से जुड़े थे और गैंगवार में उसकी हत्या कर दी गई। फिल्म के प्रोड्यूसर के मौत के बाद अंततः यह फिल्म डिब्बाबंद हो गई। फिल्म के दो गीत यूट्यूब पर उपलब्ध है जो आप सुन सकते हैं।